आज मैं आपको बताऊंगा कि windows machine को कैसे speed up कर सकते हैं यह करने से हमारे system का performance increase होगा हमारे system का storage space में increment होगा हमारे system का lag कम होगे और इसके booting process भी काफी fast होगा कैसे करना है तो चलिए let's get started Fast startup first start up open setting करने के लिए हमें जाना हुए control panel में हम type करेंगे run window में control और ok press करेंगे ok press करने के बाद हमारे पास control panel का window open होगा जहां पे हमें जाना है और select करना है power option को power option select करने के बाद हमें click करना है choose what the power button do और इसके बाद करना है चेंज सेटिंग में क्लिक और यहां पर हमें अंटिक करना है टर्न और फास्ट टार्ट अप और सेफ करना है अब इसकेंड ऑप्षन है हाई पर्फॉर्वेंस पावर प्लान इसके लिए हम अपने कंप्पुटर की रन विंडो में जाके कंट्रोल लिखेंगे जिससे हमारा कंट्रोल पैनल ओपन होगा और वहां पर हमें जाने के बाद पावर ऑप्षन को सेलेक्ट करना है पावर आप् अगर हमारे कंप्पुटर के ड्राइवर अपडेट नहीं है तो हमको कंप्पुट्टी अपडेट रखेंगे जिससे हमारे कंप्पुटर की परफॉर्मेंस इंक्रीज होती है इसके लिए हम जाएंगे माई कंप्पुटर में मैंनेज ओपन करेंगे और वहां पर डिवाइ सब्सक्राइब के अंदर भी वहां से भी अपडेट कर सकते हैं आपको जो में अच्छा लगे आप उसका यूज कर सकते हैं अपडेट के लिए हाय दिए ऍट करने के लिए हमें वहां पर लिखेंगे पार्सन्टेज्ट साइन महीं आव में इuffed और और वी करने के बाद हमारे पास पर्संटेज्ट का विंडो ओपन करेंगे ँप यहां को नेकशी है जर आप पीछनगे लिए मैं अपिर से के रन विंडो ओपन करेंगे और टैम आपे लिखेंगे प्री पी रए एफ टी सी एच और में पास आमने जो विंड़ो ओपन होगी वहां से हम इसको सारी फाइल से करेंगे और डिलीट कर देंगे नेक्स वह मारा आप्शन है और रिसेंट फाइल रिसेंट फाइल अगर कुछ रिसेंट फाइल से जो में एक्सित किया हम एक रिकॉर्ड होता है हम उनको रिमूप कर देंगे नेक्स्ट इस्टिप में हम जाएंगे सर्विसेस.msc हम सर्विसेस को कुछ सर्विसेस स्टॉप करेंगे जिससे मारे कम्पूर्टर का परफॉर्मेंस इंक्रीज होगा स्टॉप करेंगे स्टॉप करेंगे स्टॉप करेंगे और यह सर्विस हमारी स्टॉप करनी है जोar सर्विस को स्टॉप करनी है वह सर्विसेस स्टॉप करनी है रीमुत इस विसे ऊसके सथी करने के लिए हम जाएंगे एस KIR Taste 500 करेंगे से इससमें और तो किया उन्दु के स्टॉम करेंगे और यह विम्हेदाक प्रिक करें आज में नुद्ट जी तो कि स्टॉब करेंगे अगर यह यां इन्सट आए रिखन से इन देटें किया यह भी अगर खौर में जा तो इसले से में जाए फार्फरोर्मे कर। करते हैं next है हमारा this cleanup इससे रøn करने के लिए हम जाएंगे ways इस पीसी में उपन करेंगे किसी ड्राइब पे राइट क्लिक करेंगे और प्रॉपर्टी उपन करेंगे प्रॉपर्टी उपन करने के बाद हमारे पास एक आफशन दिखेगा डिस क्लीन अप जनरल ट्राइब के अंडर में डिस क्लिक करेंगे और वहां पे क्लीन अप सिस्ट सारे एक option को select करना है वह आप अपने requirement के साब भी select कर सकते हैं अदर्वाइस आप सारे select करके okay करेंगे और delete file पे click करेंगे इस तरह से आपका system के नदर जो भी unwanted files हैं जो भी system files जो यूजने और यूसाइट करेंगे और उसके बाद हम select करेंगे tools option उसके अंडर में tools option के अंडर में select करेंगे optimize और वहाँ पे drive को select करके optimize click करेंगे और यह process one by one सारी डिस्क जो भी अपने drives है उसमें select करके करना है और आपकी सारी डिस्क जो भी आपके डिस्क जो भी partition optimize हो जाएंगे और आपको performance increase होगा next option है हम command लिखेंगे CHK-DSK यह बैट सेक्टर को locate करता है और उनको हमारे hard disk से recover करने का करता है इसको कैसे करना है इसके लिए हम जाएंगे रन में वहां पर टाइप करेंगे cmd करेंगे और वहां पर लिखेंगे CHK-DSK और एंटरप्रस करेंगे और एंटरप्रस करने के बाद यह process होगा examine करेगा verify करेगा थोड़ा था lengthy process रहता है यह तो इसे हम यहां पर करेंगे बास और देखेंगे next command के है हमारा next command जो यहां पर हम लिखेंगे वह है CHK-DSK space देंगे forward slash R लिखेंगे space देंगे forward slash F लिख करेंगे और इंटरप्रस करेंगे इसके बाद यह option देगा yes no का restart करने के बाद यह चेक करने के लिए पूछ रहा है तमतरेंगे yes और इंटर कर देंगे तो जब भी हमारे computer restart होगा यह automatic भी चेक करेगा fix करेगा और हमारे computer speed up or clean next option है हमारा यह है SSC scan now यह मारे प्रोटेक्टर सिस्टम फाइल को रिप्लेस करता है कुछ से करप्शन है तरो रिप्लेस करता है कैज़स से इसके लिए हम कमांड प्रॉंट में जाने के बाद राने अड्मिस्टेटर से कमांड प्रॉंट ओपन करेंगे और वहां पर ट इसका प्रोशेस स्टार्ट होगा और यह थोड़ा था टाइम लेता है वेरिफाई करता है फिस्कैन करता है तो यहां पर अब यह कमांड को जरूर यूज करें इसके मारे कमप्रॉटर को परफॉर्मेंस इंक्रीज होता है नेक्स्ट जो है डिए एसम टूल डिप्लाइमें सब्सक्राइब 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 करता है इस तरह से हम इन तीनों कमांड को यूज करके अपने कमप्रेटर को स्पीड अप कर सकते हैं उसकी स्पीड को बूस्ट अप कर सकते हैं परफॉर्मेंस इंक्रीज कर सक चिकिश करने हैं में को यहां बएक करने के लेकिन रेम को यहां पे दिला जाना है उसका और इसल profus यहां चाहب सेँ.. जुप शोड़े हैं यहां से जुप भी रिमुट कर देंगे.. और उनको अन्यस्टाल करें पर नेक्स्ट जो हमारा आप्शन है वह है अपडेट यूर विंडूज इसके लिए हम जाएंगे अपने कंप्टर की सेटिंग में स्टार्ट कंप्टर की सेटिंग में और वहां पर हम जाने के बाद सेलेक्ट करेंगे तरह अपडेट एपडेट एंशिक्यूर्ट अपडेट एंशिक्यूर्ट टीओ सेलेक्ड करने के बाद हमारे पास विंडूज अपडेट और राइट उप्डेट और राइट चैनल करेंगे चच पौर उपडेट या आपकी कुछ सब्स ने तो निखा हुआ है गा है कि यहां पर एप्डेट चेक करेंगा कुछ अपडेट होगा तो डाउनलोड रोड़ कि इंस्टॉल हो जाएगा नेक्स सिस्टप है जो कुछs यहां पर वन योन बाइन वान बीवान भी कर सकते हैं नेक्सपार्व को फूक अस्टेंट उसको भी ऑफ करना है थर्ड जो आप्शन है इसके लिए हम एप में जाएंगे हो में क्लिक करने के बाद एप में जाएंगे और वहां पर हम प्लेक्ट करेंगे एप फीचर और यहां पर कुछ प्रीकंफिगर्ड विंडूज प्रोग्राम इंस्टॉल होते हैं हम उनको यहां से अनिस्टॉल कर सकत हैं पर्टिकुलर अप्लिकेशन को भी आप कर सकते हैं या हम चाहते हैं सारी आफ करें तो यहां से हमको आफ कर सकते हैं नेक्स्ट जो हमारा अप्शन आता है वह सेटिंग में जाने के बाद हमको जाना है प्राइवेशी आप्शन में जाने के बाद हमको जाना है डाइग् कर देए को वंको नेर करना है कि यह अधिक गर करके भी आपने कम्पुटर को बूटस्टब कर सकते हैं पीच्ट को किसी के परफॉरमाइंस को इंखरशम नेच्ट कमांड नैमारा त्री इसको मांड का यूज़ करके भी हम अपने कंपुटर के काफी सारी जाना ऊजिए पर अजसे को एंसे को सपीड़् तो सब्सक्राइव क्या वर hunter को आ इसे निगर पॉॉपरॉर्मेंट इसके लिए कमंड पेल्डेर जाना फोल विंडू में जाना वात जिलutz प्रिक टी हुए कर है कि छिए कमंड है ус हमाना ऑप्षान है एकनफीग हम लिखेंगे रन में जाएंगे वहां पर open लंडो वहां पर टाइब करेंगे म्स को एनफ फाइची स्टेप निदर करेंगे परेंगे करने के बाद मारे पास सरीषिस के अंदर जाना है वहां पर टिक करना है सब्सक्राइब करेंगे हमारी सब्सक्राइब करेंगे यह करने के लिए हम टास्क वैनेजर में जाके वहां से जो भी प्रोग्राम से नहीं चाहिते कि बूटिंग के टाइम पर रॉनिंग हो रहे हैं सब्सक्राइब करेंगे और वहां पर क्लिक कर देंगे हिस्ते हमारा सब्सक्राइब कर सकते हैं उसके लाइक फ्री कर सकते हैं बूटिंग प्रोसेस इंक्रीज कर सकते हैं और अपना कंप्यूटर जो है फास्टर कर सकते हैं होप यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर यह इंफॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू